जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार dj sir classes. I hope आप सब बढ़िया होंगे, कुशल मंगल होंगे और जो है अपने गवर्नमेंट जॉब की तैयारी को आपके आगे बढ़ा रहे होंगे। सर्पण त्रुटि, सर्पण त्रुटि, सर्पण त्रुटि को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? क्रिम्पिंग एरर, है ना। सर्पण त्रुटि को हम क्या बोलते हैं? क्रिम्पिंग एरर, क्रिम्पिंग एरर। कोई बताएगा लड़का मेरे को ये होता क्या है यार क्रिम्पिंग एरर? हम्म, सर्पण त्रुटि, क्रिम्पिंग एरर होता क्या है? ऑनलाइन के अंदर कोई बच्चा बताना चाहे सर्पण त्रुटि इज व्हाट? ऑफलाइन वाले बच्चे बताएंगे यार, इनसे बातें करना बड़ा अच्छा लगता है। अरे यार ऐसे क्या करते हो, बड़ा पॉपुलर दोष है, मुझे लगता है कि यार शायद आपको पता होगा। बहुत पहले, बहुत पुराने जमाने में एक वक्त की बात है, है ना, जब आपके इंडक्शन मोटर जो है वो आपके क्या आते थे, ब्लैक कलर के चकती वाले आते थे, है ना, डिस्क वाले आते थे, ठीक है ना। और इसके अंदर जो है डिस्क घूमा करती थी, उस डिस्क के अंदर एक जगह रेड कलर का मार्क होता था, यूं घूमती थी ऐसे करके ऐसे, वो लाल कलर का आपके मार्क बार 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 दिखता रहता था, ठीक है ना। तो वहां पर हम बात कर रहे हैं इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर की, डिस्क वाले, है ना। तो इंडक्शन टाइप आपके जो एनर्जी मीटर है, उस एनर्जी मीटर के अंदर अगर आप लोड को हटा भी देते हो तो नो लोड की अवस्था में भी वो जो डिस्क है वो धीरे धीरे घूमती है, धीरे धीरे घूमती है। और इसे हम क्या कहते हैं? क्रिम्पिंग एरर या सर्पण त्रुटि कहते हैं। क्रिम्पिंग एरर या फिर हम सर्पण त्रुटि कहते हैं। बात समझ में आ गई है ना। दोबारा बोल रहा हूं, एक बार फिर सुनना कि इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर की भार विहीन अवस्था में भी ड्यूरिंग द लोडलेस कंडीशन, मतलब देखो ऐसा होता है कि लोड अगर होगा ना तो वो डिस्क घूमेगी, लोड ज्यादा होगा ना तो वो डिस्क ज्यादा घूमेगी, और लोड ज्यादा और होगा तो डिस्क और तेज घूमेगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर लोड नहीं हुआ, मैं लोड को पूरी तरीके से हटा दूं तो इसका मतलब डिस्क नहीं घूमेगी, यस और नो। लेकिन अगर फिर भी डिस्क घूम जाए तो बोला हाँ, ऐसे कैसे घूम जाएगी, मेरा बिजली का बिल फिर आप जमा कराओगे, ऐसा आप ही जमा कराओगे ना। लेकिन नहीं, वहां कोई आपका बिजली का बिल जमा कराया नहीं जाता, वो आपको ही जमा कराना पड़ता है। और इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं हम आपके सर्पण त्रुटि दोष। दोष तभी तो हुआ कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए था और फिर भी आपके पास हो गया। हम क्या करें भाई, सारी लाइटें पंखे सब बंद करके और ताला लगा के बढ़िया मस्ती से गए सात दिन शादी में, है ना। और एक रीडिंग लेके गए थे बाबूजी, बाबूजी पहले से मीटर को, और वहां से आए और कुछ रीडिंग ऊपर आई। बहुत कम रीडिंग थी, कोई बहुत ज्यादा रीडिंग नहीं थी, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं होना चाहिए था, है ना। और इसे हम क्या बोलेंगे, क्रिम्पिंग एरर, सर्पण त्रुटि बोलेंगे। तो हम क्या बोल सकते हैं कि इंडक्शन मोटर, है ना, sorry induction type energy meter की भार विहीन अवस्था में एल्यूमिनियम डिस्क का धीरे धीरे घूमना सर्पण त्रुटि कहलाता है, क्रिम्पिंग एरर कहलाता है, है ना। अरे वाह यार, स्टार स्टार चल गए।
हार्ट वार्ट आ रहे हैं, है ना। और इधर की तरफ आपके क्या है, विजय मालव ने जवाब दे दिया सर आपके पास क्या है, Crimping Error जो है, अ, हम्म, एक मिनट रुको यार, एनर्जी मीटर का लोड ना जुड़े होने पर घूमते रहना ही आपके पास क्या है। चलो वेरी गुड, शाबाश। चलो अभी हम देखो आगे बात करते हैं, तो इसके अंदर लिखो induction type, induction, induction type energy meter, है ना, induction type energy meter, energy meter, ठीक है ना, इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर, या फिर इंडक्शन की जगह पर हम डिस्क टाइप भी बोल सकते हैं, है ना, डिस्क टाइप भी बोल सकते हैं, disc type, disc type energy meter. अभी डिस्क टाइप इसलिए बोल रहा हूं कि अभी ब्लिम वाले आ गए, अभी इंपल्सन टाइप आ गया, <clears throat> है ना, ऐसे आपके ब्लिम करती है, इंपल्सन देती है। तो इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर, है ना, कि भार विहीन अवस्था में, कि भार विहीन, भार विहीन अवस्था, अवस्था है ना, भार विहीन अवस्था में, भार विहीन अवस्था में एल्यूमिनियम डिस्क का, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम डिस्क का धीरे धीरे घूमना, एल्यूमिनियम डिस्क का धीरे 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 घूमना, एल्यूमिनियम डिस्क का धीरे धीरे घूमना सर्पण त्रुटि कहलाता है, सर्पण त्रुटि, त्रुटि कहलाती है, सर्पण त्रुटि कहलाती है। अच्छा ये तो आपके पास क्या है, Crimping Error क्या होता है ये पता लग गया, है ना, सर्पण त्रुटि कहलाती है। तो अभी आप देखना यहाँ पर धीरे धीरे घूमना क्या कहलाएगा, सर्पण त्रुटि कहलाएगा, Crimping Error कहलाएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना। अभी आप देखना इसके बाद अगर हम बात करें, इसके बाद अगर हम बात करें कि पैदा होता कैसे, तो आप देखना फिर आपको इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर की कंस्ट्रक्शन पता होनी चाहिए। अगर आपने इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर की कंस्ट्रक्शन देखी हुई है तो आपको इसका कारण वहां पता लग जाएगा कि जब आप लोड नहीं जोड़ते हो उसके बाद भी आपके सप्लाई बेसिकली क्यों, आ, मतलब डिस्क बेसिकली क्यों घूमा, है ना। तो एक बार देखो मैं आपको वो एनर्जी मीटर दिखाता हूं यार, सर्किट अरेंजमेंट आपने देखा होगा, इस तरीके का कुछ अरेंजमेंट था आपका, इस तरीके का कुछ अरेंजमेंट था, आप पढ़कर आए हो कॉलेज के टाइम पर। तो मैं यहाँ आपके साथ कंप्लीट डिस्कशन तो नहीं करूंगा, लेकिन हाँ एक हल्का फुल्का आइडिया आपको आ जाएगा, ठीक है ना, कि यार एक कैसे घूमा। अब आप देखो यहाँ पे क्या होता था, उधर इंडक्शन टाइप एनर्जी मीटर की कंस्ट्रक्शन आपने पढ़ी होगी, है ना। तो इस जगह पर आपके, ठीक है, एक आपके पास होता था शंट मैग्नेट और एक होता था आपके पास करंट मैग्नेट, है ना। इन भैया को हम क्या बोलते हैं, ये जो भैया है ना, इसको हम बोलते हैं शंट मैग्नेट, और ये जो दिख रही है ना, ये आपके पास क्या है, करंट मैग्नेट है। तो इसको बोलेंगे आपके शंट मैग्नेट, ये शंट मैग्नेट है, और ये आपके पास जो है ये करंट मैग्नेट है, ये करंट मैग्नेट है, मैग्नेट है। तो करंट मैग्नेट और शंट मैग्नेट आपके सामने आ गया, है ना। चलो अभी आप देखना होता क्या है कि यहाँ पर आपके डिस्क होती है, इस जगह पर एक डिस्क होती है और इस डिस्क को आपके क्या है घुमाते हैं हम। तो ये मैं ऐसे डिस्क सामने से देखोगे ना तो ऐसे लाइन जैसी नजर आएगी, बेसिकली है ऐसी है, है ना, है आपके पास ऐसी, लेकिन यहाँ सामने से आप देखोगे तो हल्का सा मैं बीच में से थोड़ी सी मोटी कर देता हूँ, है ना, तो आपको आपको डिस्क की फीलिंग आ जाए। आ रही है डिस्क की फीलिंग? नहीं भी आ रही है तो फीलिंग ले लो कि डिस्क है, है ना, ऐसे कर सकते हो। अब आप देखना यहाँ पर आपके पास जो है, इस जगह पर अगर हम बात करें, ये मेरा स्पिंडल है, है ना, और इस स्पिंडल को हमने क्या किया हुआ है, इस तरीके से पूरा रिगिडली कनेक्ट है इससे अभी, है ना। यहाँ ये रीडिंग पढ़ के देता था ऐसे, है ना, इसको वॉर्म गियर बोलते थे। ये वर्म गियर युक्ति है, ठीक है, इस तरीके से ये आपके एल्यूमिनियम डिस्क है। तो यहां पर हमने क्या किया, इस जगह पर ये एल्यूमिनियम डिस्क है, एल्यूमिनियम डिस्क, एल्यूमिनियम डिस्क लगा रखी है आपके, ठीक है। अब आप देखना क्या होगा कि यहाँ पर एक सर्किट अरेंजमेंट बनाते हैं अपन, फिर उसके बाद समझेंगे। बेसिकली मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ कि क्रिम्पिंग एरर पैदा क्यों हुआ, है ना, ऐसा क्या हुआ जिसके कारण आपकी क्रिम्पिंग की घटना हुई, सर्पण त्रुटि आपके पास क्या पैदा हुई, ठीक है। चलो तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो ये मैंने शंट मैग्नेट डाल दिया, ठीक है। इस जगह पे मैं क्या करने वाला हूं, इस जगह पर मैंने करंट मैग्नेट इस तरीके से करंट मैग्नेट लपेटा हुआ है, ठीक है ना। शंट मैग्नेट हो गया, करंट मैग्नेट हो गया। यहां तक आपको चीज समझ में आ गई होगी, है ना। अभी आप देखना, मैं यहां से कनेक्शन निकाल रहा हूं, तो इस जगह से मैंने आपके क्या किया, ये ऐसे जाके और ऐसे आएगा, ये एक तार निकाल दिया। ये वाला वायर जो है ना, ये यहां से ऐसे घूमकर और फिर वापस आपके इधर की तरफ मैंने एक वायर ऐसे, क्लियर, ये दो वायर निकाल दिया। अभी जो है इस जगह से हम टर्मिनल बनाते हैं यार, देखो तो ये आपके पास एक टर्मिनल है, ये दूसरा टर्मिनल है, ये आपके पास क्या है, तीसरा टर्मिनल है, और ये आपके पास क्या है, चौथा टर्मिनल है, है ना। इस तरीके से चौथा टर्मिनल है। अब आप देखना क्या होता है, एनर्जी मीटर के रेस्पेक्ट में हम बोले तो एक तो होती है लाइन साइड, जहां लाइन से आपके पास क्या है, फेज और न्यूट्रल निकल कर आता है, है ना। और एक होता है लोड एंड, तो सप्लाई एंड होता है और एक आपके पास क्या होता है, लोड एंड होता है। तो सप्लाई एंड से सप्लाई आई, लोड एंड पर आपका लोड जुड़ा हुआ है। तो मान लेता हूं सर्विस लाइन से आपके पास जो सप्लाई निकल कर आ रही है ना, उस पर हम चर्चा करते हैं, उसको कनेक्ट करेंगे, है ना। तो ये मेरे पास क्या है, मैंने कनेक्शन लिया, सपोज मैंने आपके पास क्या है, यहां से कनेक्शन मांगा कि यार मुझे कनेक्शन चाहिए, और इन्होंने बोला ये लो भाई साहब कनेक्शन, ये लो फेज ले लो आप, तो ये फेज आ गया। और उन्होंने कहा न्यूट्रल भी तो चाहिए होगा आपको, बोला हाँ न्यूट्रल भी चाहिए होगा, बोले ये लो न्यूट्रल, है ना। इसको मैं क्या कहता हूँ, सप्लाई एंड बोलता हूँ, सप्लाई एंड जहां से मुझे सप्लाई मिल रहा है, है ना। और इन्होंने न्यूट्रल दिया तो मैंने न्यूट्रल भी आपके पास ले लिया और इस न्यूट्रल को यहां से ऐसे बाईपास कर दिया। यहां तक आप सभी को समझ में आ गया होगा। देखो न्यूट्रल को देखो, न्यूट्रल की कहानी बहुत प्यारी है। यहां से आया बेचारा, इसके ऊपर कनेक्ट हुआ और यहां से खत्म, है ना, वेरी गुड। अब आप देखना, यहां से फेज को मैंने अंदर भेजा। अब मैं चाह रहा हूं कि जो मेरी करंट मैग्नेट का जो आपके पास करंट कॉइल है, इसे बोलते हैं सीसी, ये आपके पास होगी सीसी और ये आपके पास होती है PC. This is the pressure coil. अब आपने पढ़ा हुआ है कि प्रेशर कॉइल हमेशा समानांतर क्रम में जुड़ेगी और जो आपके करंट कॉइल है वो हमेशा श्रेणी क्रम में जुड़ेगी। दोबारा बोल रहा हूं कि सीसी जो है वो श्रेणी क्रम में जोड़ोगे, पीसी जो है उसे प्रेशर कॉइल को आपके पास क्या है, पैरेलल में जोड़ोगे। तो अभी चलो पहले तो सीसी को आपके सीरीज में लेते हैं, फिर आगे की बातें आगे करेंगे, ठीक है ना। और ये मैंने क्या किया, यहां से इसको ये कनेक्शन लिया और यहां जोड़ना है यार मेरे को, हाँ तार यहीं आएगा, है ना। ये लो, ये कनेक्ट हो, कनेक्ट होती दिख रही है। तो अब देखना यहां से ये फेज आया, ये पूरी कॉइल आई और ये पूरी कॉइल यहाँ से निकाल के मैंने आपके क्या कर दिया, यहाँ जोड़ दिया। अब आप देखो यहाँ से आया, ये आया, ये कॉइल सीरीज में आई और यहाँ से बाहर निकाल दी और ये यहाँ से बाहर निकाल कर इसको आउट कर दिया, है ना। ये ये मेरा लोड के साथ यहाँ पर रेस्पेक्टिवली लोड जुड़ेगा, तो ये मैंने आपके पास क्या कर दिया, एल लिख के यहाँ कनेक्ट कर दिया, है ना। ये मेरे घर का लोड है, है ना। तो इससे एक बात तो समझ में आ गया होगा कि ये आपके पास क्या S1 है और ये आपके पास S2 है, है ना। सप्लाई सिरे है ना, S1 S2। ये क्या हो जाएगा, बोले सर ये आपके L1 है और ये आपके पास L2 है, लोड एंड है ना, तो लोड जोड़ोगे आप इस जगह पर इस तरीके से। क्लियर, यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत आई हो तो बोलो, कोई दिक्कत नहीं है, आगे बातें करें। बोले हाँ गुरुजी आगे बात करो। अब आप देखना मेरे को क्या कनेक्ट करना है, मेरे को आपके पास प्रेशर कॉइल कनेक्ट करनी है, प्रेशर कॉइल अक्रॉस जोड़नी है, है ना। तो चलो प्रेशर कॉइल को अक्रॉस जोड़ते हैं। ये रहा प्रेशर कॉइल का एक सिरा, है ना। क्या मैं इसको ऐसे कनेक्ट कर रहा हूं एक तो, है ना। अब आप देखो एक तो आपके पास कहाँ आ गया, इस जगह पर आ गया। बेसिकली ये सिरा कहाँ है, यहाँ का मतलब है सीधा यहीं आया है, है ना। दूसरा मुझे कहाँ जोड़ना है, न्यूट्रल पे जोड़ना है। तो दूसरा सिरा पकड़ो यार, ये रहा दूसरा सिरा, और दूसरे सिरे को सीधे जो है हम कहाँ लाके जोड़ेंगे, न्यूट्रल पे लाके जोड़ेंगे। अब आप देखो दोबारा देखो, ये जो टांगे हैं ना इसकी, इस टांगे को पीछे लेकर आओ, आ गया अक्रॉस, समानांतर में आ गई प्रेशर कॉइल, है ना। तो ये आपके पास क्या हो गया, प्रेशर कॉइल समानांतर में आ गई। क्लियर। तो ये पूरी की पूरी कंस्ट्रक्शन है। हम बात कर रहे हैं सर्पण त्रुटि, सर्पण त्रुटि क्यों पैदा हुई। अब आप एक बात बताओ, जैसे आप इसे हटाओगे, है ना, जैसे आप इसको हटाओगे, मान लो कि मैंने हटा दिया, ये मैंने यहां से हटा दिया, ठीक है ना। अब ये आपके पास क्या है, ये जैसी लोड हटेगा वैसी देखो ओपन हो गई, सीसी ओपन हो गई। तो इस कंडीशन में सीसी ओपन है कि नहीं है, सीसी ओपन है। अब जरा एक बार पीसी पे बात करते हैं कि प्रेशर कॉइल इस वक्त क्या कर रही है, है ना। प्रेशर कॉइल क्या कर रही है वो देखते हैं। अच्छा, आपको पता होगा इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में आपने एक पढ़ा होगा, अवशिष्ट चुंबकत्व, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? बोले सर रेजिडुअल मैग्नेटिज्म कौन नहीं जानता। मतलब आपके पास अगर इलेक्ट्रोमैग्नेट में से सप्लाई हटा भी देते हो ना, फिर भी उस मैग्नेट में कुछ मैग्नेटिज्म बचता है, और इसे हम क्या कहते हैं, अवशिष्ट चुंबकत्व कहते हैं, है ना। हम क्या बोलते हैं कि किसी भी आपके चुंबक को, मतलब किसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेट से जब आप सप्लाई हटा भी लेते हो ना, तो भी वहां कुछ ना कुछ मैग्नेटिज्म तो रहता है, और ये जो कुछ ना कुछ मैग्नेटिज्म होता है इसे हम क्या कहते हैं, अवशिष्ट चुंबकत्व कहते हैं, रेजिडुअल मैग्नेटिज्म कहते हैं। अभी रेजिडुअल मैग्नेटिज्म तो प्रेजेंट होगा ना हमारी सीसी के अंदर, यस और नो? बोले हाँ गुरुजी प्रेजेंट होगा, कंफर्म प्रेजेंट होगा, है ना। अभी आप देखना यहां पर मैं प्रेशर कॉइल पर बात करता हूं, प्रेशर कॉइल क्या कर रही है, प्रेशर कॉइल क्या सिस्टम से हटी या नहीं हटी, है ना। ये प्रेशर कॉइल का एक सिरा, दो सिरे।
आ गया। ये एक सिरा देखो यहां से घूम कर आया, ये आगे से उठा खुला, यहां से नहीं खुला। भाई साहब सप्लाई से सीधे जुड़ रहा है ये, देख लो दोबारा देखो, पहुंचो अपने डेस्टिनी तक। गुरुजी ये नहीं हटी है ना, इसका मतलब पीसी जो है वो अभी भी आपके क्या है, एनर्जाइज है, है ना। तो अगर मैं बोलूं कि पीसी के ऊर्जित रह जाने के कारण सर्पण त्रुटि पैदा होती है, एक तो पीसी मेरी एनर्जाइज है, आपका लोड हटने के बाद भी आपके क्या है वो सिस्टम से नहीं हटी, पहला। दूसरी चीज, जो सीसी हट चुकी है उसमें रेजिडुअल मैग्नेटिज्म तो होगा, और इन दोनों मैग्नेटिक फील्ड के इंटरेक्शन के कारण आपका ये डिस्क घूमेगा, आपका ये डिस्क घूमेगा, और जब ये डिस्क घूमेगा ना तो इसके अंदर आपके पास क्या है, सर्पण त्रुटि आएगी ही आएगी। आज समझ में आ गया। निवारण के लिए हम क्या करते हैं, दो विकर्णीय छिद्र कर देते हैं यहाँ पर। निवारण के लिए हम क्या कर देते हैं, दो विकर्णीय छिद्र कर देते हैं, है ना। ये अगर मान लो नहीं समझ में फिर आपको समझ में आया है या नहीं आया, आया तो क्या आया, मन में कोई डाउट चल रहा हो तो। बहुत सी बातें होती है यार टॉपिक पढ़ाने के दौरान, है ना। आपके मन में अगर कुछ कोलाहल हो रहा है तो कोलाहल शांत कर सकते हैं हम, है ना। ये डायग्राम आपके एग्जाम में नहीं आएगा किसी भी तरीके से, तो ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। ये सिर्फ आपके समझने के लिए है कि यार ऐसे कुछ होगा और इस तरीके से होगा। नीचे करूं डायग्राम को, नीचे करें ना, तो ये आपके पास देखना, इसे हम बोलेंगे जवाहरात बियरिंग। नाम सुना है कि नहीं सुना इसका, जवाहरात बियरिंग का? ये दिख रहा है, ये ये जवाहरात बियरिंग है, इसको जवाहरात बियरिंग कहते हैं, ज्वेल बियरिंग जिसको कहते हैं ना। तो ये आपके पास क्या है, जवाहरात बियरिंग है, जवाहरात बियरिंग है ना, ये जवाहरात बियरिंग है। ये वर्म गियर है, है ना। इसको क्या कहते हैं, बोले इसको स्पिंडल बोलते हैं, है ना। इसको हम बोलते हैं स्पिंडल, ये स्पिंडल होता है, है ना। ऐसे करके एक ही जगह पे घूमता है, स्पिंडल होता है। बाकी शंट मैग्नेट, करंट मैग्नेट से आपका परिचय हो गया, सीसी और पीसी से मैंने आपका परिचय करवा दिया है, टर्मिनल से आपका परिचय करवा दिया है, है ना। ये हमने दो डायगोनल क्या कर दिए, होल किए हुए हैं, इनके ऊपर बात करेंगे, विकर्णीय छिद्र। तो ये नजर आ रहे हैं आपको इस तरीके से, ये ये चीज नजर आ रही है, ये वाली चीज जो व्हाइट व्हाइट आपको दिखा रखा है, इसको बोलते हैं विकर्णीय छिद्र। तो ये होता है विकर्णीय विकर्णीय छिद्र, ये विकर्णीय छिद्र है, ठीक है ना। ये आपके पास क्या है, विकर्णीय छिद्र है। अभी आप देखना यहाँ पर हम एक चीज और लगाएंगे जिसको हम बोलते हैं ब्रेक मैग्नेट, ठीक है। ये बेसिकली जो है ये क्या है, मेरी ब्रेक मैग्नेट है। तो this is the brake magnet, तो इसको बोलेंगे ब्रेक मैग्नेट। ये यूट्यूब वाले और ऐप वाले बच्चे मस्त माम चल काम चल रहा है ना, ऐप वाले बच्चे और यूट्यूब वाले बच्चे। तो अभी आप देखना सर्पण त्रुटि क्या होती है, Crimping Error क्या होता है, ये आपको क्लियर हो गया। अभी हम बात करते हैं अगले पॉइंट पर। तो अगला पॉइंट मैं यही लिख रहा हूँ यार, मेरे को जगह नजर आ रही है इधर की तरफ बहुत बढ़िया वाली, है ना। तो नोट्स में हम यही लिख देते हैं कि यह आपके पास क्या है, प्रेशर कॉइल के ऊर्जित रह जाने के कारण उत्पन्न होता है। अभी कारण समझ में आ गया, कारण तो देखो एक लाइन है बस केवल, है ना। तो यह प्रेशर कॉइल के ऊर्जित रह जाने के कारण, तो यह आपके PC pressure coil, pressure coil, pressure coil PC है ना, के ऊर्जित रह जाने के कारण, ऊर्जित रह जाने के कारण कारण उत्पन्न होता है। यह प्रेशर कॉइल के ऊर्जित रह जाने के कारण उत्पन्न होता है, उत्पन्न उत्पन्न होता है, उत्पन्न होता है। तो बेसिकली आपके पास जो Crimping Error है ना, वो Crimping Error रेस क्यों होगा? Crimping Error आपके इसलिए होगा क्योंकि अभी भी पीसी मेरी एनर्जाइज है इसलिए, है ना। अभी अगर मैं निवारण की बात करूं तो निवारण में क्या बोल सकता हूं यार, है ना। आप बोलो निवारण क्या करते हैं? निवारण में हम कहते हैं कि एल्यूमिनियम डिस्क के परिधीय भाग पर दो विकर्णीय छिद्र कर कर इस दोष को दूर किया जाता है, है ना। हम क्या करते हैं, एल्यूमिनियम डिस्क के जो पेरिफेरल आपके पास पोर्शन होता है ना, उस पेरिफेरल पोर्शन के ऊपर, सर जी यूपी पीसीएल का एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड आ गया है, एक अच्छी सी मैराथन आपके यूपीपीसीएल के एग्जाम के लिए लगा दो। चलो ठीक है विजय, ये करते हैं।
एमसीक्यू की मैराथन की बात चल रही है, है ना, और एमसीक्यू की मैराथन यूपीपीसीएल एग्जाम के लिए, एग्जाम से पहले एक तैयारी, है ना, एग्जाम से पहले एक परख, है ना, एग्जाम से पहले खुद की जांच जरूरी होनी चाहिए, और इसके लिए ये जो है सही है। चलो ठीक है, इवनिंग बैच में आपके इस क्लास को शेड्यूल करते हैं। वैसे भी काफ़ी समय से डिले कर रहे हैं, कभी डेमो के कारण डिले हो जाती है, कभी किसी कारण से डिले हो जाती है, है ना। चलो करते हैं। अभी देखना हम क्या बात कर रहे थे, निवारण। निवारण में हम क्या बोल सकते हैं इसके अंदर कि निवारण में हम बोल सकते हैं कि एल्यूमिनियम डिस्क पर डिस्क के परिधीय भाग पर, परिधीय भाग पर, एल्यूमिनियम डिस्क के परिधीय भाग पर दो विकर्णीय छिद्र कर कर, दो विकर्णीय विकर्णीय छिद्र, दो विकर्णीय छिद्र करके, एक मिनट जरा, दो विकर्णीय छिद्र छिद्र करके, ठीक है, तो एल्यूमिनियम डिस्क के परिधीय भाग पर दो विकर्णीय छिद्र कर कर। अच्छा देखना, जिन बच्चों को केवल दो छेद समझ में आते हैं ना, उन बच्चों से थोड़ी जानकारी साझा करूंगा। छेद आपके पास क्या है, छेद होते हैं वैसे तो, लेकिन छेद कहाँ कहाँ करोगे उस आधार पर आपके पास क्या है हम बात करते हैं। जैसे कि मान लो ये आपके पास पूरा का पूरा एल्यूमिनियम डिस्क है, अब मैंने कहा दो छेद करना है, तो आप बताइए क्या दो छेद ये राइट है, सही है छेद? हाँ नहीं है, कोई दिक्कत नहीं यार, तुम बोलोगे वैसे छेद कर देंगे। हाँ बोलो कहाँ करें, ये लो दो छेद कर देते हैं, ये सही है? अरे हाँ या ना में जवाब दो ना यार, क्या ये सही है या गलत है? गलत है तो फिर सही छेद करके बताओ यार, तुम बताओ सही छेद क्या हो जाएंगे। हाँ पेरिफेरल पोर्शन पे करो गुरुजी, पेरिफेरल पोर्शन पे ऐसे, और दूसरा इसके बिल्कुल डायगोनल होना चाहिए ऐसे। जब ये घूमकर ऐसे आए ना, जैसे कि ये ये है, है ना, ये मेरी पेरिफेरल, अभी जब ये घूमे ना तब ऐसे ही रहना चाहिए हमेशा। तो जैसे ही आपके पास ऐसे करके मैग्नेट्स के बीच में आने चाहिए ऐसे, है ना, तो ये आ जाएगी इस तरीके से, क्लियर। तो ये आपके पास क्या हो जाएंगे, तो इसका मतलब क्या हुआ, बोले इसका मतलब सीधा सा है सर, है ना, और सीधा सा मतलब क्या है इसका कि ये जो है ये गलत है, है ना, ये भी गलत है, ठीक है ना, और ये वाला जो आपने बनाया है ना आखिरी वाला, ये आपके पास क्या है, राइट है।
ठीक है, तो ये गलत है, ये गलत है, ये वाला आपके पास राइट है। ये पेरिफेरल होता है, परिधीय सरफेस होती है, और इसके डायगोनल साइड मतलब आपके पास इस तरीके का साइड। आप देखो एक लाइन खींचे तो इस तरीके से मिल जानी चाहिए। क्लियर, बना लो फटाफट, और इसमें अगर कोई डाउट हो तो बात करो। हो गया, डन, आगे बढ़े। डायग्राम वायग्राम उतार लो, हेडिंग वेडिंग उतार लो, क्रिम्पिंग एरर कंप्लीट है आपका। क्रिम्पिंग एरर से जो क्वेश्चन आएंगे वो बहुत प्यारा सा क्वेश्चन आता है, है ना, इतनी मेहनत करने के बाद सिर्फ एक, है ना। भैया एल्यूमिनियम डिस्क का धीरे धीरे घूमना निम्न में से कौन सा दोष है? तो चार विकल्प आ जाते हैं और एक विकल्प होता है आपके पास सर्पण त्रुटि है, क्रिम्पिंग एरर है, है ना। अभी आपसे पूछता है कि सर्पण त्रुटि को दूर करने के लिए बोले आपके परिधीय भाग पर दो विकर्णीय छिद्र करके, है ना, परिधीय भाग पर दो विकर्णीय छिद्र कर कर हम इस दोष को आपके निवारण कर सकते हैं, है ना। और और क्या बात कर सकता है यहाँ पर भी यार, जो प्रेशर कॉइल ये आपके पास जो है क्रिम्पिंग एरर है ना, वो बेसिकली आपके पास किसके कारण पैदा होता है? तो हम कहते हैं कि प्रेशर कॉइल के ऊर्जित रह जाने के कारण जो है ये दोष पैदा होता है। अभी आपको शंट मैग्नेट पता है, है ना, करंट मैग्नेट पता है, करंट कॉइल पता है, प्रेशर कॉइल पता है, सप्लाई एंड और लोड एंड के बारे में भी आपके पास अच्छी खासी नॉलेज आ गई है। ये पहले कनेक्ट किया था मैंने, ध्यान रखना, पहले कनेक्ट किया था और फिर उसके बाद मैंने इसको ओपन किया है, है ना, तो वो ध्यान रखना समझने के हिसाब से कि यार ये इस तरीके से ओपन किया है। चलो इसके बाद आगे बातें करें, हाँ आगे बातें करते हैं। उतार रहे हो क्या अभी भी? उतारो उतारो, उतारना तो जरूरी है यार। ऑनलाइन वाले बच्चे भी अगर उतार रहा होगा ना तो ये उतारने के लिए जो टाइम देते हैं ना हम लोग, उससे इरिटेट बिल्कुल भी नहीं होगा, वो इस बात को समझेगा। लाइव में तो कोई नहीं है सर, लाइव में नहीं, मेरे ऑफलाइन में बच्चे हैं ना, मैं उनसे बातें कर रहा हूँ। शैलेश, यहाँ जो ऑफलाइन वाले बच्चे हैं ना, मैं इनसे बातें कर रहा हूँ, ये मेरे सामने बैठे हुए हैं, है ना। लाइव में तो क्या यूट्यूब के बच्चे जितने भी यूट्यूब के वासी है ना, उनके लिए तो रिकॉर्डेड सेशन भी अवेलेबल है। आप लाइव में जाइए, जैसे होता है ना ऊपर की तरफ वीडियो और लाइव सेशन शॉर्ट सेशन होता है, तो वहां जाकर उस लाइव सेशन में रिकॉर्डिंग में पड़ी होती है, तो आप कभी भी देख सकते हो और कभी भी आपके पास पढ़ सकते हो। वहां पर अवेलेबल है, पूरी प्लेलिस्ट अवेलेबल है। अभी तक मैंने जितनी, ये शायद सेवेंटी प्लस क्लास है मेरी, है ना, कौन सी नंबर की क्लास है अभी, सेवेंटी प्लस क्लास है ये, तो सेवेंटी क्लासें वहां पर अवेलेबल है।
और पूरा का पूरा क्लासरूम बैच ही अवेलेबल है, यूं मान के चलो। और अगर आज की क्लास में आप अभी तक बने हुए हो और क्लास आपको अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचना बहुत जरूरी है। आज के लिए इतना काफी है, बाकी की बातें हम अगली क्लास में करेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, पढ़िएगा और हाँ, याद जरूर करिएगा। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।